तो दोस्तो गिजमोर कमपनी जल्द ही इंडिया में एक और स्मार्ट वाच को लाँच करने जा रही है जिसका नाम है गिजमोर प्लाजमा तो यह जो स्मार्ट वाच है इंडिया में 26 दिसंबर को लाँच होने वाली है और कमपनी इस स्मार्ट वाच को इंडिया में 1799 रुप और आपको यह स्मार्ट वाच लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए ताकि आपको इस स्मार्ट वाच से जुड़ी हर एक यूस्फुल जानकारी मिल पाए तो इसलिए सबसे बात कर लेता है फीचर्स के बारे में तो देखो इस स्मार्ट वाच में आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट जो है देखने को मिलने वाला है इसी किसा साथ कमपनी ने इस स्मार्ट वाच में 1.9 इंच की अल्ट्रा सार्फ बिगर डिस्प्ले जो है द दिए ये हैं जैसे हृट रे जैसर हो गया यह स्पूत सेंसर हो गया सलिप मॉनेटरिंग सेंसर हो गया चिनको हेल्ट यूस कर सकते हो और इस स्मार्ट वाच डिभी स rapid के एविधु स्येवार की रेटिंग मिली है यानि कि यह जो स्मार्ट वाच में अगर पानी चला जाता ह तो ये जो smart watch है जल्दी से खराब नहीं होगी और इस smart watch में आपको multiple watch faces दिये गए हैं जिनका use करके आप display को customize कर सकते हो तो दोस्तो ये थे features जो कि इस smart watch में दिये गए हैं देखा जाए तो feature से काफी सारे company ने इस smart watch में दिये हैं तो चलिए अब बात के लेते हैं कि इस smart watch को लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए तो देखो इस smart watch को company ने 1799 रुपए में इंडियाम लॉंच किया है और देखा जा तो जिस price point के साथ company ने इस smart watch को market में लॉंच किया है उस price point के हिसाब से company ने इस smart watch में काफी अच्छे अच्छे feature दिये हैं और इस smart watch का look भी आप देख सकते हो कितना सही लग रहा है और देखा जा तो look मुझे काफी सही लगा इस smart watch का आपको कैसे लगा comment करके जरूब बताईए और अगर आप इस smart watch को लेना चाहते हो तो ले सक सकते हो और अगर आपके मन में अभी भी कोई question कोई भी doubt है तो comment करें पूछ सकते हो और वीडियो चलागा हो तो वीडियो को like कर दीजेगा और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को subscribe कर लीजे ताकि आपको ऐसे ही useful वीडियो हमेशा देखने को मिलते रहे तो भाई लोग यही वीडियो में मिलते है किसी नए वीडियो में